तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे और आपके अपने चैनल फर्स ड्राइब में मैं हूँ आपका दोस्त और पारस चाबड़ा और आखिर दोस्तों साथ दिन के लॉक्डाउन के बाद हम फिर से हाजिर हैं अपने काम के साथ यानि कि आपको इंफोर्मेटिव वीडियो द के M.I.D. की और इस वीडियो को यहीं शुरू कर लेते हैं 3,2,1,GO! तो दोस्तों कुछ ऐसी दिखती है क्रेटा के E-X मॉडल की M.I.D. और E-X मॉडल क्रेटा Next Gen 2020 का बेस मॉडल है और बेस मॉडल के होते हुए भी इसमें अच्छी बहुत खूब सूरत M.I.D. दी गई है जो की semi-digital है बीच में आपको TFT डिस्प्ले दी गई है और यह आपको analog ही दे रखा है और यह देख पारे होंगे यह टेको स्पीडो मीटर है यहां स्पीडो मीटर दे रखा है और इसी के अंदर illumination lights दे रखी है जैसा कि आज कल हमारी जंता को पसंदा रही illumination सो इसकी भी settings दे रखी है और आज हम देखेंगे अब इसी वीडियो में कि इस M.I.D. में और क्या-क्या features और खास settings दे रखी है और अब हम इदर देख पा रहे हैं यहां पर आपको temperature दे रखा है कि आपका engine temperature कितना है hot है या cold है और इदर आपको fuel indicator दे रखा है इसी के नीचे आपको sensor मिल जाता है fuel अगर आपका low fuel है तो यहां sensor आता है बल जब कि इस TFT display में भी लिखा आएगा कि low fuel है नहीं यहां बाकि सारे indicators मिल जाते हैं आपको जो कि आपको बताएंगे गाड़ी के सालत में यह आपका engine का है brake का है यहां बेल्ट का है बैटरी का है ऐसे ही सारे indicators होते हैं अब हम इस MID के features देखते हैं तो क्या-क्या features दे रखे हैं इसमें इसके यहां पर controls दे रखे हैं MID यहां से control होती है शुरू में आपको fuel economy ही दिखाएगा और जैसे कि हम इसको दिबाएंगे तो इसकी बहुत सारी settings आ जाती है अब settings देख लेते हैं क्या-क्या settings दे रखे हैं और settings को control करने के लिए यही से आपको up and down का button दे रखा और up and down जैसे कि अब दंबा रहे हैं और वहां आप देख पा रहे होंगी कि अब down हो रहा है and then okay दे रखा है किसी भी setting के अंदर जाना है तो okay दबाईए अब सारी setting देख लेते हैं क्या-क्या setting दे रखी है क्या खास है इस M.I.D. में M.I.D. की setting जैसे कि बतारते हैं यह button दबा है settings आ गई और इसके बाद हम lights में जाएंगे देखेंगे कि lights में क्या-क्या feature दे रखे हैं lights के अंदर आपको illumination दे रखा है illumination का मतलब क्या है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यह जो इदर light है जल रही है सारी white white red यह सब illumination में आता है आप अपनी setting के साब से लगा लेते हैं मेरे को सबसे अप ही अच्छी लग रही है और दूसरी setting देख लेते हैं और क्या-क्या setting दे रखे है lights के अंदर एक और feature दे रहा है जो कि आपका one touch turn indicator और इसमें आप select कर सकते हैं कि आपको कितने one touch and turn indicator के flashes चाहिए यह आपर देख पा रहे हैं तीन flashes चाहिए या फिर जितने भी flashes चाहिए बेसिक में यह तीन पर आएगा आफ भी कर सकते हैं आपकी मर्जी है और अब इसमें नीचे देख लें तो headlamp delay दे रखा है यह आपको basically default on ही मिलेगा आपकी मर्जी आप बंद या on रख सकते हैं धर हम back चले जाते हैं और फिर नीचे दूसरी setting पर आ जाते हैं जो कि यह door की settings दोर की settings देखे तो इसमें दो ही option आपको दे रखे हैं पहला है auto lock दूसरा है auto unlock पर देखेंगे तो सबसे पहले auto unlock पर आपको option दे रखाया तो off कर सकते हैं कि automatic lock ना हो क्यों कि कई बार क्या होता हम गाड़ी के अंदर ही चावी बूल जाते हैं और Indians के साथ अक्सर ऐसा होता तो हम बहुत जल्दी बूल जाते हैं तो बूल जाते हैं तो यह बंद कर सकते है auto unlock ताकि आगर आपकी बूल जाते है यूजली गारी तो बंद करके रखें ज्यादा बैटर रहेगा और दूसरा auto lock और auto lock की बात करें तो आपको यह enable मिलता है automatically आप disable भी कर सकते हैं यह क्या ह जाए कि वह आपको कितने लेवल पर चाहिए लाइक जो आपको बताता है TTT करके कि आप कितना दूर है किसी भी object से तो बेटर है कि आप louder रखें आप softer भी रख सकते हैं यह आप पर depend करता है मैं तो medium रखना चाहूंगा जो कि है two default में two पर ही मिलेगी आपको and welcome sound है TTT जो पर और light display होगा और दूसरा IC road warning जो basically इंडिया में सिर्फ mountain areas में काम आएगा क्योंकि IC road होगी तो यह आपको पहले ही warning दे देगा भाई कि आपको safely गाड़ी चलानी चाहिए चौता option आपको दे रखा है service interval आप इसमें enable कर सकते है service interval और उसके बाद आपको option आजाएगा कि आप अपनी मनमर्जी के नुसार इसको भी select कर सकते हैं मैं अभी save नहीं कर रहा हूं because यह अभी PQE गाड़ी नहीं है शोरूम में खड़ीवी गाड़ी है और इसको बंद भी कर सकते है and then मेरा मानना है कि आपको enable ही रखना चाहिए ताकि आपको याद दिला सके कि आपको मर्जी है और fuel economy unit है यहाँ पर आपको कैसे चाहिए किलोमेटर पर लीटर में चाहिए या लीटर पर 100 किलोमेटर चाहिए तो basically इंडिया में लोग किलोमेटर पर लीटर पर ही रखते है ताकि उनको average पता लग सके तो आप भी उसी पर रखेगा temperature unit इंडिया में Celsius पर ही और यही थे सब other features में जो कि आपको दे रखे थे and now नीचे reset है बस and also आप जब भी इसका reverse gear लगाएंगे तो यहाँ पर आपको indicators मिल जाते हैं जो आपको बताएंगे कि कहां से आपकी गाड़ी कितनी पीछे चल रही है तो थोड़ा reverse लेते हैं आप reverse लेते आप देखेंगे क आपको टोटो टोटो सुनाई देने लग जाएगी तो आपको यह indicators EX model में भी दे रखें इसका मतलब लाइक देखेंगे बीच में से impact हो रहा है तो ऐसा ही है कुछ इसका reverse parking sensors तो यही थी आपकी Creta की MID और मैं आपको एक चीज़ बता दू इसमे tire pressure monitoring system भी दिया गया even in the EX model that is the बेसे कूपर और petrol में base model तो कुछ ऐसी थी माइडी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीज़ेगा ताकि हम को थोड़ी motivation मिले और हम आगे भी ऐसी वीडियो बनाते and do whatever you want guys but do not go out of your home without protection